जैस्री राम अभी बज़ रहे दिन के तीन और निकल पड़े फाइनली घर से जा रहे है गाड़ी पे अभी हम पहुंच चुके मथल चल रहे अपना सफर अपनी गाड़ी लोटिंग के लिए लगा दिये लोड़े अपना जलगाउं का महाराष्ट्रा मुंद्र अदानी से तेल लोड़ करना है अपने को आसम गाड़ी में लोड़ करके आएगा गांधी दम मैं गांधी दम रुपूंगा ये गाड़ी गांधी दम होके जाएगी और ये अभी हम पहुंच चुके नखत्राना बाई के साथ है क्या हुआ है अगया लगा बड़ा है कि पहुंच रहा है वस्फान चौक में कल अपनी गाड़ी साथ लोड़ो के आ जाएगी विवराज को रुकेंगे गांधी दम में कि अगया है और भाई थोड़ा काम भी है जल्दी जल्दी एक च्टकर लग जाए तो ठीक है क्योंकि शिवरात्री का तैवार आ रहा है उसका काम है काभी यह सिल जी का मंदिर है कापी पुराना और अभी इसकी रिपैरिंग चल रही है यह मंदिर बन जाएगा तब तो भाई देखने लायक होगा इस मंदिर का भी खुद का एक इतियाज है भाई आपको पता है इसका इतियाज क्या है मंदिर का मंदिर पाकिस्तान से आया है पाकिस्तान से आया हुगा मंदिर है पूने सुर महादेव अभी हम पहुंच चुके सुखपर और बुज यांस हैं कितना चार पांच किलोमेटर है ना चार पांच किलोमेटर है यहां पर यहां पर मार्केट लगती है साम को आज रस बिलकुल नहीं है मार्केट में भी रस नहीं है और रोड पर भी रस नहीं है देख रहे हैं कैसे आ रहा है बीच में गुसाए के गाड़ी को अब दो लाइट है और ले आनी है इस गाड़ी में लगानी है एक्स्टा एलेडी लाइट वो लाइट रहती है ना सही दिखता है आगे यह लाइट है नहीं ना बिलकुल लाइट बहुत कम जो रहे है तुम्हारे गाड़ी के और बाए यह अभी हम आचुके हैं पर मिरजा पर और यह भूतिया बिल्डेंग है इसमें तो कोई नहीं रहता हैन्सान रही नहीं बात है और यह आचुके यह अम आचुके मिरजा पर पीर पित्वराजी के मंदीर के पास यह मंदीर है इस साइड में वह वहाँ पर पार मंदीर है अभी तो सही से दिखी नहीं रहा होगा यह बाई पताने कैसे चल रहा है स्कूटी वाला नेंद में गया नेंद में तो नहीं है यह तो असमें बुरा अभी साम का टाइम है थोड़ा ट्राफिक है लोका-फूल जाम लगता रहे गा लेकिन और यह कौनसे बाई पास पेилось । यह पुराने वाल्यों के चले गए बाई पास क्वे लोड़ानी अौल से पुराना यह नए वाले में चलेंगे यह सो्ना है नए बायपास μέे चलेंगे यह पुराना है किस्कूले यहां से एἵयाओं गर्डन होके से इसका पास्स के निकलते हैं यह पुरान बायपास है और आगे से लेभे हैं पूर राईक साइड में वह बायपास है अभी इसको भी काफी टायम हो चुगा है इसलिए इससरो फुराणा 換 जो नए नए डाय वर जिसभा इस प्राइबर पर लिए पाता नहीं है आप तो घहले बहुत है wellbeing सुग उपर जाने कोई ओट कोई किला है लेकिन अब भई यहां पर खोड़ा जाम है तो इसाम का टाइम है कोई गुमने रिखला है कोई काम से वापस जा रहा है चल रहे हैं कंटीनियू और अभी हम चड़ रहे हैं गुजिया पहाड वाली चड़ाई पहले हम इस सर्कल से सीधा ही जाते हैं जब भी जाते हैं अब लेंगे यहां से हम लेब साइड में और तो पर भाई के लिए अधार चाहिए कर दो इस अधार भी अब है अभी उतर है बुजियार पाड़ वाली उतर है और इस साइड में पाड है अभी तो अंधरे में दिखे गा ही नहीं और ये भुज सीटी भैई अभी काफी बड़ी हो चुकी है सीटी यहाँ पे तो गंदी रहता है कितने सालों से पता नेक चल रहे हैं यहाँ पे गंदी गंदे अब यह दश्क है बस बंड़ी बन गयता चुकी है मिले चुकाल के निकल चुके हैं तो यह मैं अब रइट शाइड में जान दे जान दे जान दे बैंड टरनें काफी खराब है यहाँ सरकल सब चोटे-चोटे बनाई हुए एक ये सरकल भी काफी टाइट सा है और एक नल वाला जो सरकल है मैं वो भी काफी टाइट सरकल है भई भई रोड काफी ज़्यादा खराब है बेकार आलरे रोड की बहुत ही ज़्यादा बेकार आलरे इस इस इड में लगाएंगे गाड़ी को और यह गाड़ियां जा रही है पार्किंग के अंदर यहां पर पार्किंग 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 काफी सेप्टी वाली पार्किंग है हम अक्सर यहीं पे रखते हैं गाड़ी को अब भाई निकल चुक है रतनाल से खाना पीना अपना हो चुका है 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 जूनी ओट लिए है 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 चल रहे है कंटीन्यू और अभी हम पहुंच चुके अंजार चल रहे हैं अंजार बाइपास में अब लाइट है जो है वह गाड़ी की काफी डिम में दो एक्स्ट्रा लाइट लगा देंगे इसमें एलेटी तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी फिर काफी डिम लाइट है और एक सीसे भी साफ किये नहीं है सीसे भी काफी गंदे है और यहां से रोड जा रही है राइड साइड में मूंद्रा के लिए और लेप साइड में जा रही है अंजार सीटी के अंदर यह रोड जा रही है सीटी के अंदर और वह सामने मूंद्रा के है अब यहां से लेंगे हम राइट साइड में लैब साइड में रोड जा रही है सीटी के अंदर अरे उतर चुके गाड़ी से नीचे गाड़ी भी निकल चुकी अभी चलते हैं ट्रांसपोर्ट पे वही आ चुके पार्किंग के अंदर और हवा काफी ठंडी लग रही है बारिस का मौसम बन चुका है और हलकी हलकी सी ठंड भी लग रही है